Hello students of class two, आज मैं आप लोगों को मैथ्स में चैप्टर नाइन का रिवीजन करवाऊंगी। ओके स्टूडेंट्स, चैप्टर नाइन है हमारा मेज़रमेंट, और आज हम मेज़रमेंट में लेंथ के बारे में सबसे पहले डिस्कस करेंगे। जैसा कि आप सभी बच्चों को पता है, लेंथ को मेज़र करने का यूनिट है मीटर एंड सेंटीमीटर। मीटर में हम बड़े मेज़रमेंट के को मेज़र करते हैं और सेंटीमीटर का यूज़ शॉर्ट स्मॉलर लेंथ्स के लिए होता है। ठीक है, the length is measure measured in metres. Okay, जैसे कि मीटर में हम किन किन चीज़ों को कर सकते हैं, जैसे कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ एक वॉल की लेंथ मेज़र की जा रही है तो इसे हम मीटर में करेंगे। बट वहीं अगर वो अगर किसी मीटर टेप की होगी तो उसे हम सेंटीमीटर में करेंगे, क्योंकि ये एक स्मॉल थिंग है, स्मॉल ऑब्जेक्ट है। ओके स्टूडेंट्स, जैसे कि और हम जानते हैं कि one metre is equal to hundred centimetre होते हैं। ठीक है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं स्टूडेंट्स? एक मीटर में हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। ठीक है, अब जैसे कि आप लोग देखिए एक्सरसाइज नाइन ए में यहाँ पर कुछ थिंग्स का नेम दिया हुआ है और हमें बताना है कि ये मीटर में इसका मेजरमेंट होगा या फिर सेंटीमीटर, सॉरी कि ये एक सेंटीमीटर से ज़्यादा लंबा होगा या फिर छोटा होगा। जैसे एक मैंगो, ये एक सेंटीमीटर से बड़ा होता है या छोटा होता है तो बड़ा होता है। अ फ्लाई वन सेंटीमीटर की होगी। अ पपी, ये भी हमारा एक सेंटीमीटर से ज़्यादा लंबा होगा। अ पी मतलब मटर के जो दाने होते हैं ना। अ क्रियॉन, क्रियॉन्स आप लोग सभी बच्चे जानते ही हैं, एन एंट, एक चींटी के लिए। तो इसमें ये पूछ रहा है कि कौन सा ऑब्जेक्ट हमारा एक सेंटीमीटर से लंबा होगा, तो उसके आगे आप लोग को लिख देना है। ठीक है, उसी तरह से चैप्टर नाइन बी में है कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, इसे हमें सॉल्व करना है। जैसे टोनी, टोनी अगर two times around a four hundred metre jogging track, Tony jogging करता है एक पार्क में जिसकी मेजरमेंट है फोर हंड्रेड मीटर, जिसे वो टू टाइम्स वो करता है, तो बताना है कि वो टोटल कितना किया। ओके, सेकंड नंबर क्वेश्चन है the length of Amar's notebook is fifteen centimetre. Amar के नोटबुक की लेंथ है fifteen centimetre. Hina's notebook is seven seven centimetre longer. Hina की नोटबुक उससे सेवन सेंटीमीटर लॉन्ग है, तो बताना है हिना की नोटबुक की लेंथ क्या होगी। नंबर थर्ड है a rope forty six centi sorry metres long is cut into two pieces. Forty six metre लंबी रस्सी है, एक रोप है, उसको दो पीस टू पीसेज में कट कर दिया गया है। फर्स्ट पीस की लेंथ है ट्वेंटी नाइन मीटर्स, तो बताना है सेकंड पीस की लेंथ कितनी होगी और उन दोनों पीसेस की आपस में डिफरेंसेस कितनी होगी।
नंबर फोर्थ है a train is 150 metres long. एक ट्रेन है जिसकी लेंथ है 150 मीटर और प्लेटफॉर्म की है 285 मीटर लॉन्ग। तो बताना है कि ट्रेन प्लेटफॉर्म पे कितना ट्रैवल की, तो हम इन दोनों को प्लस कर देंगे तो निकल जाएगा ना। ओके, नंबर फिफ्थ है a flag pole is 480 centimetre tall. एक फ्लैग की का जो पोल होता है जिस पे फ्लैग को लगाया जाता है, हैंग किया जाता है, उसकी लेंथ है 480 centimetre. The top of the flag is 395 centimetre from the ground. तो बताना है कि how much further must it be raise to reach the top, कि उसको टॉप तक पहुंचने में कितना, कितनी मेजरमेंट उसको तय करनी होगी। चैलेंज में है कि मानव की लंबाई की, की लेंथ है 124 सेंटीमीटर, वो रीता से 16 सेंटीमीटर लंबा है और रीता की लंबाई नेहा से 20 सेंटीमीटर शॉर्टर है, तो how tall is Neha. मानव की लेंथ है 124 सेंटीमीटर और वो रीता से 16 सेंटीमीटर लंबा है, तो मानव की एग्जैक्ट लेंथ कितनी होगी बच्चों? हम लोग 124 को 16 में ऐड कर देंगे ना। अब बोल रहा है Rita is 20 centimetre shorter than Neha, तो जो हाइट आएगी उसमें से हम लोग 20 सेंटीमीटर को माइनस कर देंगे तो नेहा की हाइट निकल जाएगी। उसी तरह से बच्चों आप लोग यहाँ पे भी देखिए, आप लोग को जी से लेकर एच तक के आप लोग को स्केल के हेल्प से मेज़र करना सिखाया था ना मैंने। हम लोग ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे वन पॉइंट को और जहाँ तक लास्ट पे जाएगा उस पॉइंट को हम लोग काउंट करके देखेंगे कितना होता है, उतनी ही सेंटीमीटर लेंथ होगी, है ना। नेक्स्ट है, आपको बताना है कि टेबल की लेंथ क्या होगी। आपको यहाँ पर मीटर या सेंटीमीटर यूनिट यहाँ पे लिखना है। टेबल की क्या होगी, यहाँ पर नाइन नंबर का एक कार्ड है, एक न्यू बॉर्न बेबी है, डबल डेकर बस है, इसकी लेंथ मीटर में होगी कि सेंटीमीटर में होगी वो आप लोग को बतानी है। एक स्कूल की हाइट क्या होगी, किसमें होगी, सॉरी यूनिट में। अब आप लोग को बताना है यहाँ पर मोर और लेस में। The height of a cycle is dash metre one dash than one metre, एक मीटर से ज़्यादा है या कम है वो आप लोग को इसमें लिखना है मोर और लेस। और यहाँ पे भी बच्चों आप लोग को मीटर और सेंटीमीटर यूनिट लिखना है, ठीक है। एक्सरसाइज नाइन सी, इसमें आप लोग को एक मेजरिंग वेट पे आप लोग को एक तरफ ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और एक तरफ वेट रखा हुआ है, आप लोग को बताना है कि कितना हुआ। देखिए इसमें वन के जी का वेट रखा हुआ है, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट कितने का के जी का हो गया, वन के जी का। यहाँ पर एक, यहाँ सॉरी, यहाँ पर एप्पल्स, कुछ एप्पल्स रखे हुए हैं और यहाँ पर देखिए वेट क्या रखा हुआ है, वन के जी के टू बार्स है, तो कितना, कितना वेट हो गया, टू के जी, है ना। उसी तरह से यहीं पर अब आप लोग को के जी और ग्राम और किलोग्राम में रखना है। हम सभी लोग जानते हैं, मैंने आप लोगों को पहले ही पढ़ाया है कि वन के G is equal to thousand grams होते हैं, है ना।
किलोग्राम ज़्यादा मेज़रमेंट, ज़्यादा वेट वाली चीज़ों को मेज़र करने के लिए you, use होता है किलोग्राम यूनिट, और कम वेट वाली चीज़ों को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है ग्राम का यूनिट। तो आप लोग को इसमें से देखना है कि कौन सा ज़्यादा वेट का है उसमें किलोग्राम यूज़ होगा और जिसमें कम का होगा वो उसमें ग्राम्स यूज़ होंगे। उसी तरह से नाइन डी में भी कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, इसमें बताना है टोटल कितने केजीज होंगे। इसमें बोल रहा है सुमित का वेट 45 केजी है और अनिल का वेट 56 केजी है, तो दोनों का वेट कितना हो जाएगा। यहाँ बोल रहा है a, a box of cherries weights, cherry के एक बॉक्स का वेट है 560 ग्राम्स और प्लम के एक बॉक्स का वेट है 150 ग्राम्स ज़्यादा चेरी के बैग से। तो बताना है कि प्लम के बॉक्स का कितना हुआ एग्जैक्टली, तो हम लोग माइनस कर देंगे तो पता चल जाएगा ना बच्चों। उसी तरह से फोर्थ नंबर में वह एक टेबल का वेट है 22 के जी और एक चेयर का है 16 के जी लाइटर, मतलब 16 के जी हल्का है वो टेबल से, तो बताना है कि चेयर का एग्जैक्टली कितना होगा। ओके, चैलेंज में है Tina buys a bag of onion weighing seven hundred fifty grams. Tina ने अनियन परचेज किया जिसका वेट है 750 ग्राम्स, उसने 250 ग्राम्स अनियन यूज़ कर लिए और 360 ग्राम्स अनियन यूज़ किए डिनर में। तो बताना है कि उसके पास अब कितने बचे। उसने जितने यूज़ किए हैं बच्चे दोनों, बच्चों दोनों 250 ग्राम्स और 380 ग्राम्स, उन दोनों को हम ऐड कर लेंगे और 750 ग्राम्स जितना उसने परचेज किया था उसमें से माइनस कर देंगे, जो बचेगा वही हमारा बच। उसके बाद अब हम आते हैं कैपेसिटी पे, मतलब लिक्विड्स पे। ठीक है, लिक्विड मीन्स क्या होता है बेटा बच्चों, water, oil, milk, drink, cleaning spray, कुछ भी, ठीक है, इन सबको हम लिक्विड्स कहते हैं। जैसा कि आप सभी भी बच्चे जानते हैं, 1 litre is equal to thousand millilitre होता है, है ना। एक लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं, 1000 मिलीलीटर होते हैं। लीटर का यूज़ होता है ज़्यादा मेजरमेंट का मेज़र करने के लिए, और मिलीलीटर यूनिट का यूज़ होता है कम मेजरमेंट के वेट की चीज़ों को यूज़ करने के लिए, मेज़र करने के लिए। इसी में हम आते हैं, यहाँ पर देखिए कुछ ऑब्जेक्ट्स बने हुए हैं, आप लोग को इनको देख के पहचानना है कि किसमें कम यूनिट में कोई भी लिक्विड आएगा उसमें हमें मिलीलीटर यूज़ करना है, और जिसमें ज़्यादा मेजरमेंट में आएगा लिक्विड उसमें हमें लीटर यूज़ करना है। अब हमारा नेक्स्ट एक्सरसाइज है नाइन एफ, इसमें कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स है ये भी, और ये हमारा रिवीजन एक्सरसाइज है स्टूडेंट्स, इसे आप लोग को अपनी कॉपीज़ में बनाना है। ओके, ऑल राइट, आप लोग रिवीजन एक्सरसाइज को अपनी कॉपी में बना लीजिएगा। Okay, bye.